हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Rahul, veterinary physician surgeon pet consultant और डॉक्टर राहुल पेट केयर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बहुत लोगों की काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट थी कि हमें यहाँ पर dog की जो न्यूट्रिंग होती है या फिर spaying जो होती है, जिसे हम nasbandi भी कहते हैं, मेल और फीमेल की, तो इसमें हमें करानी चाहिए नहीं करानी चाहिए, इसके एडवांटेज कौन से, डिसएडवांटेज कौन से है, तो इसके बारे में हम आज आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, बने रहे हमारे साथ लास्ट तक। सो फ्रेंड, जनरली न्यूट्रिंग और spaying जो होता है, जनरली ये टर्म जो होती है dog की जो हम टेस्टिकल्स निकाल देते हैं उसे न्यूट्रिंग कहा जाता है मेल के बारे में, और फीमेल की हम यहाँ पर ओवरीज और उसका जो अंदर का यूट्रस होता है, जो गर्भाशय कहते हैं, इसे निकाल देते हैं, तो इसे हम spaying कहते हैं। तो पहले के ज़माने में बहुत बार जो भी बच्चे छः महीने को जो आते हैं तो उस टाइम पे ही न्यूट्रिंग करवा दिया जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी रिसेंटली जो कंसेप्ट आया है वहाँ पर हमें नियर अबाउट dog की जो मैच्योरिटी एज जो होती है नियर अबाउट एक वन ईयर से लेकर डेढ़ साल तक होती है। तो जनरली एक साल तो भी मिनिमम आपको dog फीमेल हो या मेल हो वहाँ पर आपको न्यूट्रिंग मत कराइए, उसके बाद आपको न्यूट्रिंग करा सकते हो, तो इसमें कॉम्प्लिकेशन कुछ भी नहीं आती। तो सबसे पहले जो चीज़ जो होती है एडवांटेज नंबर एक जो होता है वो होता है dog का एग्रेशन जो होता है इसमें इसमें काफ़ी कम हो जाता है। दूसरी जो चीज़ होती है dog को कैंसर जो होता है, बहुत बार ब्रेस्ट कैंसर होता है या फिर प्रोस्टेट के कैंसर जो होते हैं मेल्स में, तो ये कैंसर जो होता है इसमें काफ़ी तरह से कमी आ जाती है। और तीसरी जो चीज़ होती है dog के जो भी रिप्रोडक्टिव रिलेटेड डिसीज जो होते हैं इसमें, जैसे फीमेल में यूट्रस में बहुत बार पस हो जाता है, या फिर dog के प्रोस्टेट ग्लैंड की इन्फेक्शन हो जाता है, या फिर यहाँ पर बहुत बार हमें कैंसर की ग्रोथ भी हमें dog के पास देखने मिलती है, तो ये यहाँ पर कम हो जाती है। चौथी जो चीज़ है वो होता है dog को मार्किंग बिहेवियर जो होता है, जिस तरह से dog को टेरिटरी मार्किंग जो होती है वो करने की आदत होती है, जहाँ वहाँ वो सुसु करना स्टार्ट करवाते हैं, तो ये जो बिहेवियर है ये dog का यहाँ पर कम हो जाता है। उसके बाद फीमेल dog जो है जो हीट में आ जाते हैं, तो यहाँ पर हीट dog की स्टॉप हो जाती है और जो फिफ्टीन डेज़ का जो ब्लीडिंग का जो टाइम होता है वो वहाँ पर आता नहीं है और आपको परेशान रहने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। उसके बाद नेबर में अगर कोई dog आपकी हीट में आई है तो आपके dog को यहाँ पर पकड़ के रखने की घर में ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो वो जंप होकर वहाँ पर जाने की कोशिश करता है, तो ये फाइटिंग जो होती है हमारे और dog के बीच में, ये यहाँ पर आप अवॉइड कर सकते हो। उसके बाद घर में अगर मल्टीपल dogs है, घर में बहुत ज़्यादा dogs है, तो न्यूट्रिंग करने के बाद जो dogs में हार्मोनी और सिंक्रो जो होता है, एक में के साथ लगाव जो होता है, इसमें बढ़ जाता है। उसके बाद सेकंड ठीक जो आती है वो होती है पॉपुलेशन। तो न्यूट्रिंग करने के बाद dog की पॉपुलेशन जो बहुत ही स्पीड से बढ़ती है ये यहाँ पर काफ़ी कम हो जाती है। Now friends, बहुत लोगों के मन में उम्मीद भी होता है कि dog न्यूट्रिंग करने के बाद हमारा dog जो है यहाँ पर काफ़ी फैटी हो जाता है, या फिर उसके जॉइंट के प्रॉब्लम आते हैं, हिप के प्रॉब्लम आते हैं, तो कैंसर का भी बहुत सारे प्रॉब्लम, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। थाउजेंड्स ऑफ dogs हम हमेशा के लिए यहाँ पर न्यूट्रिंग करते हैं या फिर spaying भी करते हैं, तो उसमें ऐसी कुछ भी नहीं प्रॉब्लम होती। तो आपको खाली एक जो फैक्टर होता है आपकी dog की फुल मैच्योरिटी होने के बाद ही आपको यहाँ पर अगर आप न्यूट्रिंग करवाते हो या फिर spaying करवाते हो तो उसमें ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती। फ्रेंड्स, dog की न्यूट्रिंग या spaying करने के बाद dog है ना काफ़ी हेल्दी रहना स्टार्ट करवाते हैं। dog का रोमिंग जो होता है, यानी घूमने की जो आदत होती है बाहर जाके भगने की या फिर बाहर जाके घूम के आने की, ये आदत dog की काफ़ी यहाँ पर रिड्यूस हो जाती है।
पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा dog का बढ़ता है तो पॉपुलेशन ऑलरेडी इसमें रिड्यूस तो होना ही होना है। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है dog का लाइफ स्पैन यहाँ पर थ्री से लेकर फाइव ईयर तक यहाँ पर बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स ये पूरे एडवांटेज है। अब हम आपको बताएंगे डिसएडवांटेज। जनरल डिसएडवांटेज काफ़ी कम है। अगर आप dog की एज ऑफ मैच्योरिटी के बाद अगर यहाँ पर spaying और कैस्ट्रेशन करवाते हो तो इसमें जनरली प्रॉब्लम नहीं आती। तो इसमें प्रॉब्लम क्या क्या आती है, जनरली इसमें जो हेवी ब्रीड dog होते हैं इसमें फूड जो इंटेक होता है, इसमें food intake as it is होता है, लेकिन जो रिप्रोडक्शन के लिए बहुत बार फिफ्टी परसेंट एनर्जी एक्स्ट्रा लगती है। तो इसमें जब आप dog को न्यूट्रल spaying करवा देते हो तो इसमें dog का वेट पुट ऑन होता है। तो यहाँ पर फिफ्टीन टू ट्वेंटी परसेंट आपको यहाँ पर फूड यहाँ पर रिस्ट्रिक्ट करवाना है ताकि dog का वेट ना बढ़े। उसके बाद dog को प्रॉपर एक्सरसाइज देते रहिए यहाँ पर, नहीं क्या तो कोई भी इसमें इशू नहीं आएंगी। अगर आप काफ़ी छोटे dogs है, समझो थ्री मंथ सिक्स मंथ के dogs है, वहाँ पर न्यूट्रिंग करा देते हो तो उसमें जॉइंट की प्रॉब्लम आने की चांसेस होते हैं। उसके बाद रॉटवीलर जो dog है इसमें अगर अर्ली एज में, में अगर आप न्यूट्रिंग करवाते हो तो इसमें थोड़ी सी लाइफ स्पैन थोड़ी सी कम हो जाती है। स्पेशली जर्मन शेफर्ड ब्रीड में अगर आप न्यूट्रिंग अर्ली एज में करवा लेते हो तो उसमें जॉइंट्स की भी प्रॉब्लम आती है और इसमें हिप डिस्प्लेक्सिया जो होती है, जिसमें हिप जो होती है उसमें इस तरह से साइड में जो हो जाते हैं उसके भी प्रॉब्लम आ जाती है। तो फ्रेंड्स ये डिसएडवांटेज जो इसके काफ़ी कम है। तो डेफिनेटली फ्रेंड आपके dog को अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम है तो आप आपके नियरेस्ट वेट के पास कॉन्टैक्ट कीजिए और dog का न्यूट्रिंग और spaying करवा लीजिए ताकि आपके dog की लाइफ स्पैन भी बढ़ जाएगी और ओवरऑल जो हेल्थ है इसमें काफ़ी अच्छी हो। तो friends thank you, thanks for watching, stay connected. So friends यहाँ पर हम ऑनलाइन Consultation प्रोवाइड करते हैं। सो आपके छोटा छोटी बड़ी से बड़ी कुछ अगर प्रॉब्लम है तो नीचे दिए नंबर पे आप हमें ऑनलाइन Consultation के लिए यहाँ पर अपॉइंटमेंट लीजिए। सो व्हाट्सएप पे कीजिए, तो यहाँ पर आपको अपॉइंटमेंट देने के बाद आपको इस तरह से क्यूआर कोड आ जाएगा। सो क्यूआर कोड आने के बाद आपको एक क्यूआर कोड स्कैन करके यहाँ पर हमारी छोटी सी Consultation फीस होती है वो आपको पेड करवानी है। उसके बाद हम यहाँ से हम आपको वीडियो कॉल करके फेस टू फेस इंटरेक्शन होगी हमारी आपके पेट की और इसमें जो भी इशू है हम आपके रिजॉल्व करवा देंगे। उसके बाद हम यहाँ से आपको डिजिटल प्रिस्क्रिप्शन भेजेंगे जो प्रोटोकॉल फॉलो करके आपको वहाँ पर ये मेडिसिन यूज़ करवानी है और आपके dog की रिकवरी ये सब चीज़ों से बहुत ही फास्ट हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा रिकवर हो जाएंगे। So friends thanks for watching, stay connected.